मैं इस समय बक्सी तालाब विधानसभा क्षेत्र के गांव में हूं और मेरे पीछे आप जो मकान देख रहे हैं, साफ तौर पर देखा जा सकता है कि आज के दौर में मिट्टी का मकान आ, दिख रहा है और ये भी देखने से पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं जो आवास योजना है उसका जो लाभ इन महोदय को नहीं मिल पाया है। भाई साहब ये बताइए, आपका ये घर है, क्या नाम है आपका?
जी उमेश कुमार।
अच्छा, कौन कौन है आपके घर में?
मम्मी है, बहन है, पापा है।
मम्मी है, बहन है। क्या करते हैं रोजगार के लिए आप? कैसे कहीं बाहर जाते हैं?
कि बस यही खेती किसानी।
खेती किसानी करते हैं, उसी से अपना रोजी रोटी चलाते हैं।
जी जी।
अच्छा, मकान आपका देखने से तो लग रहा है कि मिट्टी का मकान है, आप पात्र हैं, तो आपको लाभ क्यों नहीं मिल पा रहा है आवास योजना का?
अब ये तो सरकार जाने किस क्यों नहीं मिल रहा है हम तो लोग अप्लाई कर चुके हैं लेकिन कोई सुनता ही नहीं तो क्या।
आपने अप्लाई किया है मगर आगे जो है वो कार्रवाई नहीं हो रही है।
जी। कोई कार्रवाई नहीं होती।
चलिए ज़रा घर के अंदर का भी जो हालात है वो भी हम दिखा दें। इनके घर के अंदर के हालात हैं वो हम कहेंगे कम से कम दिखाएं। मिट्टी का मकान है और अंदर भी आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये जो इनका परिवार है वो रहता है। इनसे भी हम बात करेंगे। माता जी हैं, ये बताइए अम्मा, आपका मिट्टी का मकान है, कॉलोनी वगैरह मिली कि नहीं मिली आप?
हम्म। नहीं आपको नहीं मिले भैया।
वही कॉलोनी के तहत ही मिलेगी तभी तो मकान बनेगा।
हाँ। हाँ तो वह भैया मिली अब इतना अब दियाहो नहीं तो कहाँ बन है ना?
हाँ, तो आप लोगों ने बात रखी है प्रधान जी के आगे कि भैया हमको भी थोड़ा कॉलोनी का फायदा मिले, सरकार की तरफ से योजना चलाई जा रही है, है ना?
हाँ ज़रूर मिल जाए हाँ।
उसमें जो है जो पात्र आज
हाँ जो ना मिले भैया और हमका कॉलोनी मिले हमका बने देखो देखो कितना बना रही रहे ना हमें।
प्रधान जी से आपने बातचीत किया एक दो बार, अब नए प्रधान आए हैं, उनसे कुछ उम्मीद लग रहा है कि काम करेंगे?
अब देखिए अब इस बार नए प्रधान बने तो इसमें क्या करते हैं पाँच साल वो भी देखना मतलब क्या करते हैं कि नहीं करते जब
अच्छा ठीक है, प्रधान जी नहीं सुनते, समझ में आता है। विधायक हैं आपके, उनसे बड़े नेता होते हैं, विधायक जी के पास आप लोग ने बात रखी है अपनी?
जी कभी यहाँ कोई आता ही नहीं।
अच्छा, उनके भी कोई आदमी आता नहीं विधायक जी?
नहीं ना यहाँ विधायक ना सांसद ना कोई नहीं आता।
क्यों अम्मा, विधायक विधायक जी वाले लोग नहीं आते हैं यहाँ?
हाँ नहीं कोई नहीं आवत है।
अच्छा, कोई नहीं आता।
नहीं।
तो देख सकते हैं नेता जो हैं निचले स्तर पर पहुंचते ही नहीं हैं, यहीं के विधायक जी हैं और वो आते ही नहीं हैं यहाँ पे, उनके लोग नहीं आते।
हम तो सिटी से सटे हैं एकदम तब भी यहाँ का ये हाल है देखिए मतलब क्या है यहाँ पे कैसे लोग रह रहे हैं आप लोग खुद ही देख लो।
और बक्सी के तालाब से एकदम बगल में गांव है। भाई साहब कितनी दूर होगा जो बक्सी का तालाब जो
यहाँ से सेवन किलोमीटर।
मात्र सात किलोमीटर दूर है। विधायक जी यहाँ पर नज़र डालने तक नहीं आते, सिर्फ और सिर्फ
तहसील BakshiKaTalab लगती है यहाँ पे।
अच्छा,
BakshiKaTalab
बक्सी का तालाब तहसील है, विधानसभा क्षेत्र भी है और यहाँ पर हालात ये हैं कि ज़मीनी स्तर पर जो पीड़ित आदमी है जिसको इसका लाभ मिलना चाहिए वो उसको नहीं मिल पाता।
तहसील ब्लॉक।
सरकार दावा करती है कि हम हर उस निचले स्तर तक, हर उस एक एक व्यक्ति तक जो पात्र का लाभ लेने के हकदार है उसको हम उस योजना का लाभ दिलाएंगे। पर यहाँ पर जब विधायक जी के लोग ही नहीं आ पाते, विधायक जी ही नहीं पहुँच पाते, सिर्फ सात किलोमीटर का पास का जो ये एरिया है और प्रधान जी सुनवाई नहीं करते, तो जाहिर सी बात है कि किसके पास जाएं। मैं अभिषेक सिंह, कैमरा पर्सन अनुराग के साथ, JMD Khabar, BakshiKaTalab, Lucknow.